Kangana Ranaut ने राज्यपाल से मिलने के बाद क्या कुछ कहा, सीधा वहीं का रुख करते हैं।
धन्यवाद।
या शिवसेना के ऊपर कुछ कहना चाहोगे मैम आज जो सामने में? Thank you.
तो Kangana Ranaut ने राज्यपाल के साथ मुलाकात की और उस पूरे मसले पर Kangana Ranaut का क्या कुछ कहना है वो लगातार आपको सुनाएंगे। लेकिन आपको बता दें, बीते दिनों से जिस तरीके से Kangana Ranaut का मसला एकदम से उठ रहा है और MAHARASHTRA सरकार पर कई सवाल यहां पर खड़े हो रहे हैं और लगातार Kangana Ranaut अपने बेबाक अंदाज के जरिए MAHARASHTRA सरकार पर हमला करती हुई नजर आ रही। और इसी बीच Kangana Ranaut ने राज्यपाल से मुलाकात की है। ऐसे में इस मुलाकात के बाद Kangana Ranaut का क्या कुछ कहना है ये जानना काफी ज्यादा महत्वपूर्ण हो जाता है, क्योंकि लगातार Kangana Ranaut काफी ज्यादा बेबाकी के साथ वीडियोस और ट्वीट के जरिए लगातार अपनी बात कहती हुई नजर आ रही हैं। और इसी बीच Kangana Ranaut की मां के भी बयान सामने आए थे। उन्होंने भी कहा था कि मेरी बेटी काफी ज्यादा बेबाक तरीके से पूरी हिम्मत के साथ अपनी बात रख रही है और अभिव्यक्ति की आजादी हर किसी को है। लगातार Kangana Ranaut के विषय में यही बात कही जा रही है। ऐसे में इसी बीच मुलाकात Kangana Ranaut की राज्यपाल के साथ हुई है। क्या कहना है Kangana Ranaut का इस मसले पर, इसके बाद ये जानना काफी ज्यादा महत्वपूर्ण हो जाता है। तो ये वो तस्वीरें इस वक्त हम आपको दिखा रहे हैं जब Kangana Ranaut राज्यपाल से मिलने के लिए पहुंच रही हैं। ये तस्वीरें देखिए, काफी ज्यादा अहम महत्वपूर्ण ये तस्वीरें हैं इस वक्त की, क्योंकि Kangana Ranaut की राज्यपाल के साथ मुलाकात और Kangana Ranaut के साथ उनकी बहन भी इस वक्त मौजूद हैं। राज्यपाल के साथ मुलाकात Kangana Ranaut कर चुकी हैं और ये तस्वीरें आपको उसी वक्त की दिखा रहे हैं जब Kangana Ranaut ने राज्यपाल के साथ मुलाकात की थी। राज्यपाल कोश्यारी से मिली हैं कंगना और उनकी बहन भी इस दौरान उनके साथ मौजूद रही हैं। ये तस्वीरें काफी ज्यादा महत्वपूर्ण ये तस्वीरें हैं। आपके टेलीविजन स्क्रीन पर ये तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं जब Kangana Ranaut की मुलाकात राज्यपाल के साथ हुई। देखिए तो किस तरीके से Kangana Ranaut की यहां मुलाकात हुई है राज्यपाल कोश्यारी के साथ। उनकी बहन भी इस दौरान हालांकि उनके साथ मौजूद रही, लेकिन पूरे मसले पर Kangana Ranaut ने किस तरीके से राज्यपाल के समक्ष अपनी बात रखी ये जानना काफी ज्यादा जरूरी है। फिलहाल तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं Kangana Ranaut की ये तस्वीरें और राज्यपाल देखिए इन तस्वीरों में मौजूद हैं, उनके साथ मुलाकात करती हुई Kangana Ranaut और Kangana Ranaut की बहन भी इस वक्त उनके साथ मौजूद हैं। बीएमसी की कार्रवाई जिस तरीके से हुई बीते दिनों, जिसके बाद लगातार MAHARASHTRA सरकार पर कई सवाल उठे कि बदले की भावना के साथ MAHARASHTRA सरकार ने कंगना के दफ्तर पर इस तरीके की कार्रवाई की है और लगातार HIMACHAL से लेकर MAHARASHTRA तक लोग Kangana Ranaut के समर्थन में नजर आए। यूं लग रहा था मानो पूरा देश इस वक्त Kangana Ranaut के समर्थन में है और बीएमसी की इसी कार्रवाई के मुद्दे पर Kangana Ranaut बात करने के लिए राज्यपाल कोश्यारी के पास पहुंची और उनसे मुलाकात की है उन्होंने। आपको बता दें इस दौरान कंगना की बहन Rangoli भी उनके साथ मौजूद रही है। बीएमसी कार-, की कार्रवाई को लेकर राज्यपाल से ये मुलाकात Kangana Ranaut की हुई है और तस्वीरें लगातार हम आपको दिखा रहे हैं कि कैसे Kangana Ranaut यहां पर पहुंची कोरोना काल के बीच और उसके बाद राज्यपाल से मुलाकात Kangana Ranaut की हुई है।
उनकी बहन लगातार उनके
Excellency the Governor of Maharashtra Bhagat Singh Koshyari, और uh, मैंने उनसे मुझे जो भी मेरे साथ अन्याय हुआ है उसके बारे में बात की। वो हमारे सबके गार्डियन हैं यहाँ पे, एंड uh, जिस तरह से मुझ मेरे साथ सुलूक हुआ है उस बारे में uh, मैंने वही बात की, वही हमारी आज ब्रीफ जो भी मीटिंग हुई उसके बारे में मैंने उन्हें बताया। एंड आई होप कि justice be given to me, ताकि जो हमारे देश के जो लोग हैं और जो बच्चियां हैं खासकर, उनका जो फेथ है वो सिस्टम में रिस्टोर हो। और मैं कोई पॉलिटिशियन तो हूँ नहीं और मेरा कोई पॉलिटिक्स से लेना देना तो है नहीं। As a common person, as a citizen, as a as somebody who has started from a scratch in this city which has given me so much, आज अचानक से जब मेरे साथ ऐसा अभद्र व्यवहार हुआ है तो I am very much privileged और ये मेरे भाग्य हैं कि गवर्नर सर ने मुझे एक बेटी की तरह सुना और मेरी जो भी है मुझे सहानुभूति दी, और मैं ये उम्मीद करती हूँ कि मुझे न्याय मिलेगा। धन्यवाद।
या शिवसेना के ऊपर कुछ कहना चाहोगे मैम आज जो सामने में? Thank you.
तो देखिए, Kangana Ranaut को आप इस वक्त सुन रहे थे। उनका सीधे तौर पर कहना है कि राज्यपाल भगत सिंह कोश्यारी के साथ उनकी मुलाकात हुई, जिस तरीके का व्यवहार उनके साथ किया गया बीते दिनों, जिस तरीके का बर्ताव कंगना के साथ MAHARASHTRA सरकार की तरफ से किया गया और बीएमसी की कार्रवाई जिस तरीके की हुई, तमाम मसलों पर उन्होंने राज्यपाल के समक्ष अपनी बात रखी है। और Kangana Ranaut ने खुद ये शब्द बोले हैं कि उन्होंने एक बेटी के तौर पर उन्हें सुना, उन्हें सहानुभूति दी और उम्मीद वो कर रही हैं कि आगे उन्हें न्याय जल्दी इस मसले पर मिलेगा, ताकि तमाम देश भर की बेटियों को एक उम्मीद जगे कि हाँ, उनके साथ कोई खड़ा है। तो तस्वीरों के साथ।